हे एवरीवन, मैं हूं संजना और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ अरबी के पत्ते की बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी जो आज से पहले ना ही आपने कभी बनाई होगी और ना ही कभी खाई होगी। तो आज की जो रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही अनोखी रेसिपी है। चलिए फ्रेंड्स, आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे मिक्सी जार लिया है। हमने यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च लिया है। यहाँ पे थोड़े से हमने लहसुन लिया है, थोड़ा सा हमने जीरा लिया है, थोड़ा सा हमने काली मिर्च लिया है, थोड़ा सा हमने यहाँ पे धनिया लिया है। यहाँ पे हमने आम का अचार लिया है, थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इसको अच्छी तरीके से पीस लिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने मिक्सी जार में से बढ़िया से पीस लिया है। यहाँ पे एक बाउल लेंगे। अब यहाँ पे हम एक कटोरी बेसन ऐड करेंगे। बेसन को हमने पहले से ही छान लिया, थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने हल्दी ऐड कर लिया है। एक चम्मच रेडीमेड मसाला ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अब यहाँ पे हम पीसे हुए मसाले ऐड कर लेंगे जो हमने पीस करके पहले से रखा था। थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है। चम्मच की मदद से बढ़िया से पेस्ट को मिला लेंगे। देख सकते हो कैसे मैं मिला रही हूँ, इसी तरीके से आपस में इसे मिक्स कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अब थोड़ा सा पानी हमने और ऐड कर लिया है और बढ़िया से पेस्ट को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमने बढ़िया से इसको फेंट लिया है। इसी तरीके से आप लोग भी फेंट लीजिएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो बैटर है तैयार हो गया। इसी तरीके का हमें बैटर रखना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा इमली भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम पत्ते को अच्छी तरीके से धुल लिए हैं। आप लोग देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट और नरम पत्ता है। तो हमने पहले से इसको काट के रख लिया था, अच्छी तरीके से हमने इसको धो लिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि एक चौकी लेंगे, एक बेलन से इसको अच्छी तरीके से बेल लेंगे हल्का हल्का, ताकि ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। आप यहाँ पे देख सकते हो इसी तरीके से सारे पत्ते को हम बेल करके रख लेंगे। अब बेलन की मदद से इसको अच्छी तरीके से बेलते जाएंगे सारे पत्ते को और रखते जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने इसे हल्का हल्का दबा करके बेल लेना है। अब यहाँ पे पेस्ट को इसके ऊपर से ऐसे फैलाते जाना है चम्मच की मदद से, चाहे तो हाथ से भी कर सकते हैं। तो जो आपको इजी लगे उसके हिसाब से आप कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो हम सारे पेस्ट को ऐसे इसके ऊपर से ऐसे गिराते जा रहे हैं और साइड साइड से इसे चम्मच की मदद से बढ़िया से इसको लगाते जा रहे हैं। तो इसी तरीके से आप भी लगा सकते हैं। आप चाहें तो चम्मच की जगह पे आप ब्रश भी ले सकते हैं। इसके ऊपर से दूसरा वाला पत्ता लगाएंगे, उसके ऊपर से इसी तरीके से चम्मच से पेस्ट लगाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैं कैसे लगा रही हूँ, इसी तरीके से आप भी लगा लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे हाथ से कर रही हूँ क्योंकि हाथ से ईजिली बहुत जल्दी हो जाता है, चम्मच से थोड़ा लगाने में दिक्कत हो रहा है। तो मैं यहाँ पे हाथ से ही सारे पेस्ट को पत्ते पे लगा दे रही हूँ। दूसरा वाला पत्ता फिर से इसके ऊपर लगा दे रहे हैं। आप चाहें तो एक पत्ते का भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटे छोटे पत्ते ले रही हूँ क्योंकि जो हमारे पत्ते हैं ना बहुत ही नरम और सॉफ्ट हैं, इसलिए मैं कुछ ज़्यादा ही पत्ते लगा रही हूँ। अगर आप लोग का जो पत्ता है टाइट हो तो आप यहाँ पे ज़्यादा पत्ते मत ऐड करिएगा। इस साइड से इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो इसके ऊपर से पेस्ट को लगा लेंगे, साइड से भी इसको फोल्ड कर देंगे। अब इसके ऊपर से ऐसे पेस्ट लगाएंगे, उसके बाद इसको अच्छे तरीके से कस के पकड़ेंगे और दबाते हुए इसको फोल्ड कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैं कैसे फोल्ड कर रही हूँ, इसी तरीके से आप लोग भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स।
कस के दबाइएगा और बढ़िया से इसको फोल्ड कर लीजिएगा। तो हमने इसको अच्छी तरीके से पेस्ट लगा करके फोल्ड कर लिया है। अब इसको कवर कर देंगे बेसन से चारों तरफ से, जो खुला हुआ भाग है वो अच्छी तरीके से चिपक जाए। तो अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने बढ़िया से इसको कवर कर दिया है। इसी तरीके से आप लोग भी कर लीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बढ़िया से इसको कवर करके रख लिया है। इसी तरीके से सारे पत्ते को हम बना करके रख लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे अरबी के पत्ते को बना करके पेस्ट में लपेट करके रख लिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे, सरसों तेल ऐड करेंगे। ये तरीका एकदम से नया है, आज से पहले आपने इस तरीके से कभी ना बनाया होगा और ना ही कभी खाया होगा। हमने यहाँ पे सारे अरबी के पत्ते को जो पेस्ट बना के रखा था कढ़ाई में ऐड कर लिया फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब इसको अच्छी तरीके से हिला डुला लेंगे ताकि तेल जो है अच्छी तरीके से पत्ते में फैल जाए। अब इसे पलटे की मदद से थोड़ा सा हिला डुला लेंगे और इसको पलट लेंगे, मतलब कि पलटे की मदद से ऊपर नीचे करके अच्छी तरीके से पलट लेंगे और बढ़िया से इसको सेक लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आप चाहें तो ढक्कन भी लगा सकते हो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमने दोनों पत्ते को बढ़िया से कवर कर दिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ये बचा हुआ जगह है तो इसमें हम तीसरा वाला भी रख देते हैं और इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई होने देते हैं। अब आप यहाँ पे चाहें तो धीमी आंच पे इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लीजिएगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैं कैसे इसमें पानी को ऐड कर रही हूँ। इसी तरीके से ऐड कर लेंगे। उसके बाद इसको कवर कर देंगे। कम से कम 10 से 20 मिनट के लिए इसे अच्छी तरीके से धीमी आंच पे पकने देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो बढ़िया से ये कवर हो गया है और अच्छी तरीके से पक भी गया है। हमने चाकू से चेक करके देख लिया है, ये चिपक नहीं रहा है, तो इसका मतलब कि हमारा जो रिकवच है बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बढ़िया से पानी को भी इसने सोख लिया है और बढ़िया से ये फ्राई हो गया है। तो अब इसको क्या करेंगे, एक प्लेट में निकालेंगे, इसको ठंडा होने देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना सुंदर सा कलर आया है इसका, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरीके से एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसे चाकू की मदद से कट कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैं कटिंग कर ले रही हूँ। आप इसे चाहें तो ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन मैं इसे कटिंग कर ले रही हूँ और कट करके इसको क्या करेंगे ना, फिर से तेल में फ्राई कर लेंगे, मतलब कि हल्का फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो सारे रिकवच को हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया है फ्रेंड्स। और ये जो रिकवच होता है ना, जो उबाल के हम लोग बनाते हैं, उससे ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही मज़ा आता है इसको खाने में। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो सरसों तेल है बढ़िया से गर्म हो गया है। तो हमने सारे रिकवच को कढ़ाई में ऐड कर लिया है। गुजरात में इसको पात्रा भी बोला जाता है। अब इसको पलट लेंगे। तो हमने इसको अच्छी तरीके से पलट लिया है फ्रेंड्स, देख सकते हो बढ़िया से दोनों तरफ से अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। आप इसे चाहें तो कम तेल में भी अच्छी तरीके से फ्राई कर सकते। बस तवे पे थोड़ा सा तेल ऐड कर लीजिएगा, थोड़ा सा सफ़ेद वाली तिल ऐड कर लीजिएगा और बढ़िया से इसको फ्राई कर लीजिएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है, एकदम से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो चलिए अब इसको निकाल के एक बर्तन में रख लेते हैं और दूसरा वाला बैच भी तल के रख लेते हैं। इसी तरीके से हमने सारे रिकवच को तल के रख लिया है। अब यहाँ पे एक प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। तो यहाँ पे हम किसान केचप के साथ इसको सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है। ये आज का नाश्ता बनके हमारा रेडी हो चुका है शाम का, बहुत ही टेस्टी है। तो मेरे कहने पे आप लोग ज़रूर बनाइएगा। और बारिश का सीज़न चल रहा है, इस बारिश के सीज़न में अगर गर्मा गर्म अरबी के पत्ते के पकौड़े मिल जाए तो बात ही कुछ अलग होती है।
और खाने में तो एकदम से मज़ा ही आ जाता है। तो अगर आज की मेरी रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मैं सर्व करके दिखाती हूँ आप लोग को। ये देखिए आ गया ना मुँह में पानी। फ्रेंड्स जल्दी से जाइए और बिना उबाले और बिना झंझट की इस रेसिपी को बना करके तैयार करिए। घर वाले भी आप पे खुश हो जाएंगे और आपकी तारीफ़ करेंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं कल एक नई रेसिपी।